हाई गाईस हाव यू वेलकम तू माई यूट्यूब चानल आज हम लोग रीडिंग करने वाले हैं फॉर 23 जून 2021 आज का दिन आपका कैसा जाएगा और मैं डेली रीडिंग स्टार्ट कर रही हूं कि आपका पर्टिकुलर डे जो है डेली वो कैसा निकलेगा ठीक है एंगे ज साथ हो सकता है नहीं हो ठीक है तो टेकिट वर्ट रेजोनेट्स चलिए स्टार्ट करते हैं हम चेक करेंगे आपकी लव लाइफ आपका वर्क लाइफ और आपकी हेल्थ और ओवरॉल कैसा रहेगा चलिए सबसे बहले हम देखते हैं कि 23rd जून 2021 में आपके लव लाइफ कैस चाहिए के साथ है पेरेंट्स के साथ हस्बंड वाइफ गल्फरेंड बॉयफरेंड वोइफ और विल बी यूर रेलेशनशिप स्टार्स टोड़ेंड तुड़ेंड तेमपरंस और फाइफ फाइफ कपस ओके आप लोग काफी परेशान चल रहे हो अपने रेलेशनशिप को लेगे ठीक है रिलेशनिशिप कुछ भी हो सकते हैं आपके में भी जगडे चल रहे हैं अपने पेरेंट्स के साथ या अपने स्पाउस के साथ या गर्ल्फिंड बॉर्फिंड या अपने किड्स फ्रेंड्स ठीक है कुछ भी मतलब कही न कहीं वो एक unsatisfactory feeling चल रही है आपके दिल में कि चीजें जो है न relationship wise वो आपके हिसाब से नहीं हो रही है ठीक है मतलब आप hard work पूरा कर रहे हो आप पूरा अपने efforts लगा रहे हो कि आपके relationship बेटर हो चीजें जो है वो सही हो लेकिन आपको ना को हो बाकी है अभी चीजें जो है न वो सही हो सकती हैं आपके relationship में अगर आप करना चाहो तो यह card है temperance, card है healing का तो healing मिलेगी आज के दिन जो situations जो खराब हो रखी है ना बहुत time से आपके relationships में उसमें आज थोड़ा सुधार दिखेगा या maybe आपका partner एक कदम बढ़ा है आपकी तरफ या आप उनकी तरफ एक कदम बढ़ाओ ठीक है लेकिन यहापे efforts जो है ना वो mutual लगेंगे में बहुत आपसे sorry बोल सकता है maybe कोई अपनी गलती मान सकता है ठीक है लेकिन जो भी है angels आपको protect कर रहे है angels आपके relationship को protect कर रहे है और आज की दिन आपके लिए guidance दी है कि आज आपना बहुत जादा effort नहीं लगाएं किसी चीज को सही करने में ठीक है अगर चीज़ें अपने आप balance out, sort out हो दी हैं तो वो अपने आप होने दें अगर कोई आगे बढ़के आप से बात करने के लिए आ रहा है कोई अच्छे से बात करने के लिए आ रहा है तो आप you know just don't neglect आप अच्छे से बात करिए आप अपने words जो है ना वो अच्छे से choose करिए और आप भी कोशिश यही करिए कि चीज़ें जो है वो और खराब ना हो ठीक है यह आपके लिए guidance जै लिए बट आज बहुत ही healing energies रहेगी आज बहुत ही शांत energies रहेगी आप मेभी आप और आपके partner दोनों ही चीज़ों को sort out करना चाहो ऐसा दिख रहा है आज ठीक है चली अब देख लेते हैं work life में work life में आज का दिन 23rd June 2021 कैसा रहेगा आपके लिए work life ओके हमाई पास आया है three of pentacles ten of swords सबसे बहले तो three of pentacles यह बिताता है कि आज थोड़े से busy रहोगे ठीक है अपने colleagues के साथ है discussions वगरा बहुत हो सकते है work life को लेके या फिर आज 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 finally कुछ ऐसा start करो कुछ ऐसा काम करो जो बहुत time से करने का सोच रहे हो कुछ ऐसा जिसे की आपकी skills improve हो कुछ जैसा की जो creative हो जो आपके लिए करना जरूरी है ठीक है तो आज आप finally वो start कर लो and ten of swords दिखा रहा है कि कोई ऐसी place है जहांसे आप बहुत नाखुश हो कोई ऐसा एक environment है workplace पे जासे आप बहुत नाखुश हो ठीक है तो मेभी आप वो चीज आच end कर सकते हो मेभी आप मेंसे काफी लोग आज कोई कोई career option छोड़ सकते हैं कोई job छोड़ सकते हैं या आप किसी चीज की ending कर सकते हो या फिर ऐसा हो सकता है कि अगर आप बहुत टाइम से इस energy में हो 10 of swords वाली कि आप ना आपने बस हार मान लेगी नहीं मुझसे कुछ नहीं हो सकता मुझे कुछ नहीं करना है मुझे समझ नहीं आ रहा है कैसे उठना है कैसे आगे बढ़ना है में भी कोई बहुत डिफीट होई है आपकी इंदी पास तो आज आप इस चीज से बाहर निकल के फिर से अपनी पावर में आ रहे हो फिर से वो काम सुरू कर रहे हो फिर से कुछ ऐसा करो जिससे की आपको आगे जाके benefit हो ठीक है तो आपको give up नहीं करना है आपको बस आगे बढ़ते रहना है अपने work life में initially थोड़े से efforts लग सकते हैं लेकिन but finally you will आगे future में वो चीज आपके benefit में ही होगी ठीक है अब देखते हैं health wise health में सब कोई आजाता है guys physical, mental, emotional health कैसी रहेगी आपकी 23rd June 2021 King of Cups Four of Pentacles health मुझे आपकी अच्छी दिख रही है king of cups काफी healing वाली energy है मतलब आज आज आप ज़्यादा लोगों से interact करना पसंद नहीं करोगी आज आप अपने शान्त अकेले बिलकुल मतलब healing बस अपना ही दिमाग शान्त रखना, अपने emotions पे control रखना, जादा लड़ाई जग्रा करने आए तो उसके मुह नहीं लगना इस तरह के आपके energies रही है तो आप distant रहोगे लोगों से जो लोग आपकी energy को drain कर रहे है especially उन लोगों से आप दूर रहना पैसंद करोगी आश के दिल king of cups वाली energy जी रहेगी आपकी ठीक है emotional ज़रूर रहोगे आप थोड़े से मतलब emotions, emotional health का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कोई आके आपके emotions के साथ ना खेले, आपके emotions को hurt ना करे ठीक है, तो इसलिए आज आप जितना अकेले रह सकते हो, जितना मतलब शान्त और अपनी feelings खुद तक ही रखना, क्योंकि कई बार हमारे physical health अच्छी होती है, बट emotional health हमारे खराब होती है, तो हर तरह से हम ना down feel करते हैं, ठीक है तो अगर कोई आप से अच्छे सा आगे बढ़के पंगे नहीं लोगे अपने तक ही अपनी healing करोगे, अपने आप में खुश रहोगे, मस रहोगे, अपने आपको heal करोगे, ठीक है, चलिए देखते हैं, overall कैसा रहेगा आपका आज का दिन, overall आज का दिन आपके लिए, 23rd June 2021, we have prosperity और good times, ठीक है तो जितना आप arguments को avoid करोगे, जितना आप अपने आप में खुश रहोगे, उतना ही आप अच्छे time को attract करोगे, आज अब पदर बहुत अच्छा निकलेगा, ठीक है, बलब, अगर जिजन अमाई लडाई ना हो, शांत एक वातावरण, हमारे घर का, ठीक है, सब कुछ environment अच्छा हो, ना आप किसी से आगे वड़के problems create करें, ना आप किसी की problems फालतू लें, ठीक है, तो फिर एक good time ही निकलेगा, तो आपका दिन जो है न वो अच्छा रहेगा, ठीक है, अगर आप चाहो तो आप इसको अच्छा ब कर रहे हो, खुद की mental health, physical health, emotional health के बारे में कितना सोच रहे हो, खुद के finances के बारे में कितना सोच रहे हो, ठीक है, prosperity आप attract करोगे, और good time से आप attract करोगे आज के दिन, ठीक है, चलिए हम guidance देख लेते हैं, गौट आपको आज के लिए क्या guidance देंगे, 23rd June 2021, 23rd June 2021, ओके भी है, कर्मा रिलीजिंग, मोव बियॉंड ड्रामा, create your own path, make room for good energy, exactly, बिल्कुल सही card आया है, ठीक है, move beyond drama, कोई भी ड्रामा आपकी life में create कर रहा है, तो उसे दूर रहे है, ठीक है, उसे move beyond हो जाहिए, आप आगे बढ़के, कोई drama create मत करिये, create your own path, अपना path खुद बनाईए, and make room for good energy, तो आज सिव अच्छी positive energy के लिए, अपना room बनाईए, जो लोग negative आपको feel करवाते हैं, जो आपकी life में negative video लेके आते हैं, उन से दूर चाहिए, और बिल्कुल भी मतलब ऐसा कोई behavior टॉलरेट ना करिये, जो कि आपकी emotional health, mental health पे affect कर सकता है, ठीक है, बाके आपका दर आज बहुत अच्छा जाएगा, peaceful day, I would say, ओके गाइस, तो यह है आपकी reading, like, share, subscribe, thank you